हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सहजन के फूलों की सब्जी की रेसिपी, जिसे moringa या फिर स्वांजना भी कहते हैं, और ये स्वादिष्ट होने के साथ-साथ हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। सहजन के फूल कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं और कई लोगों को शायद पता भी नहीं है कि इसकी एक स्वादिष्ट सब्जी भी बनती है। तो आइए आज की इस वीडियो में जान लेंगे कि हम इसकी सब्जी किस तरह से बनाएं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने सहजन के कुछ फूल ले लिए हैं और वह इस तरह के दिखाई देते हैं और उनके ऊपर की जो बड़ी-बड़ी डंडियां हैं उन्हें हमने हटा लिया और फूल इस तरह से इकट्ठा कर लिए हैं। और अब हम इन्हें धोकर साफ कर लेंगे ताकि इसके ऊपर की सारी गंदगी निकल जाए। तो इसके अंदर हमने पानी डाल लिया है और अच्छी तरह से इन्हें धो लिया है। तो इसकी सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम इन्हें धोकर बॉईल कर लेंगे। तो इसके लिए हमने एक सॉसपैन ले लिया है और उसके अंदर इसे हम डाल लेंगे और सफिशिएंट पानी डालकर इन्हें बॉईल होने के लिए गैस बर्नर पे रख लेंगे। सहजन के फूलों के अनेकों फायदे हैं जिन्हें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही साथ इसकी जो फलियां होती है, पत्ते होते हैं या फिर गोंद, इन सारी चीज़ों के भी बहुत सारे फायदे हैं। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। और जब तक यह फूल बॉईल हो रहे हैं तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने गैस बर्नर पर एक कढ़ाई रख ली है और उसके अंदर लगभग दो तीन टेबलस्पून ऑयल डाल लेंगे। और ऑयल आप अपनी पसंद का कोई भी ले लें। और जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम एक बल्ब पूरा कटा हुआ लहसुन का इसमें डाल लेंगे और लहसुन को हम दो तीन मिनट तक ऐसे ही भून लेंगे। जब लहसुन थोड़ी सी भुन जाएगी तो एक कटी हुई हरी मिर्ची भी इसके अंदर हम डालकर उसे भी भून लेंगे। और इसके साथ हमने यहाँ पर एक बड़ा टमाटर काट कर ले लिया है और अगर टमाटर छोटे हैं तो आप तीन टमाटर भी ले सकते हैं और उन्हें भी इसके साथ मिक्स करके पका लेंगे। यहाँ पर हमने लहसुन, टमाटर, मिर्ची का इस्तेमाल किया है। आप अपनी पसंद से किसी भी मसाले में इस सब्जी को बना सकते हैं। और जब टमाटर थोड़े से पक जाएंगे तो इसके अंदर हम आधा चम्मच नमक मिला लेंगे और इसके साथ ही चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर इसमें डालेंगे और साथ ही साथ एक चम्मच धनिया का पाउडर। मसाले आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा इसमें डाल सकते हैं और इन्हें भी टमाटर के साथ पका लेंगे। सब्जी का मसाला अच्छी तरह से पक चुका है और तेल भी अलग हो गया है और साइड में जो फूल बॉईल हो रहे थे उन्हें हम चेक कर लेंगे और जब हम इसे दबा कर देखेंगे तो पाएंगे कि यह पूरी तरह से पक चुके हैं और अब इन्हें बहुत ज़्यादा गलाना भी नहीं है। तो इसका पानी हम छलनी से छान लेंगे और टमाटर के इस मसाले में मिक्स करके इन्हें इसके साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे। कुछ समय पहले हमने सहजन की फलियों का इस्तेमाल करके एक बढ़िया सी सांभर तैयार की थी, जिसका वीडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है और आप लोगों ने उस वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया है। और इस तरह का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे।
और यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से रिल मिल गई है और हमने यहाँ पर इसे इस तरह से थोड़ा-थोड़ा मैश कर लिया है ताकि टमाटर के मसाले के साथ यह भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और इसे अब ज़्यादा नहीं पकाएंगे, लगभग चार पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर या लो फ्लेम पर ढककर हमें इसे थोड़ी देर पका लेना है। ढककर पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन हमने इसमें इसका स्वाद बढ़ाने के लिए स्मोकी फ्लेवर ऐड किया है और ये टोटली ऑप्शनल है। तो क्या करेंगे, हम एक कोयला लेंगे और गैस बर्नर पर हम धीमी आंच पर उसे इस तरह से रख लेंगे और थोड़ा जला लेंगे ताकि जब हम इसके ऊपर घी डालें तो इसके अंदर से धुआं निकले। और सब्जी के अंदर हमने यहाँ पर एक कटोरी रखी है और उसके अंदर हम कोयला रखेंगे। अब इस जलते हुए कोयले पर हम आधा चम्मच घी ऐड कर लेंगे ताकि कोयले के अंदर से एक धुआं निकले और तुरंत हम सब्जी का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसका सारा धुआं सारी सब्जी में समा जाएगा और इसी से एक बेहतरीन स्वाद मिलेगा। अगर आपके पास कोयला नहीं है तो मिट्टी के दीपक को गैस बर्नर पर रख के गर्म कर लें और उसे इसी तरह से कटोरी में रख के घी डालेंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। तो वाह, देखा आपने किस तरह से धुआं सारा सब्जी में फैला है। तो हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। और इस रेसिपी वीडियो को ढेर सारा शेयर और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी तरह की मज़ेदार रेसिपी जानने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम नए-नए वीडियोस अपलोड करें तो उनका नोटिफिकेशन समय-समय पर आप तक पहुंचता रहे।